नमस्कार जी मिरा नामे मीनू बताने जारी हूँ गुप्त नवरात्री 28 इन 9 दिनों में होती है गुप्त साधनाई हिंदू धर्म के अनुसार एक वर्ष में चार नवरात्री होती है लेकिन आम जन के वल दो नवरात्री चैत्रवा शार्दी नवरात्री के बारे में ही जानते है इनके अलावा माग अशार मास में भी नवरात्री का पर्व गुप्त रुप से मनाया जाता है इसलिए इने गुप्त नवरात्री कहते हैं इस बार माग मास की गुप्त नवरात्री का प्रारम माग शुकल प्रतिपदा 28 जनवरी शनिवार से हो रहा है जो 5 फरवरी रविवार को समाथ होगी क्यों कहते हैं इसे गुप्त नवरात्री? माग मास की नवरात्री को गुप्त नवरात्री कहते हैं क्योंकि इसमें गुप्त रुप से शीवा शक्ति की उपासना की जाती है जबकि चैत्रवा शार्दिय नवरात्री में सार्वजनिक रुप से माता की भक्ती करने का विधान है अशार माज की गुप्त नवरात्री में जहां वामाचार उपासना की जाती है वहीं माज माज की गुप्त नवरात्री में वामाचार पदती को अधिक मानता नहीं दी गई है ग्रंतों के अनुसार माज माज के शुकरपच का विशेश महत्व है शुकल पंच की पंच मी कोई देवी सुर्सती परगट हुई थी इनी कारणों से माग मास की नवरात्री में सनातन ब्यादी दिती के नुसार देवी साधना करने का बिधान निशित क्या गया है गुप्त नवरात्री विशेश तोर पर गुप्त सिधियां पानी का समय है सादक इन तुनों गुप्त नवरात्री माक्त ताशाण में विशेश साधना करते हैं ज़ता चमतकारिक सक्तियां पराद करते हैं साल में कपका बाती नवरात्री जानिये हिंदू द्रम के नुसार एक वर्ष में चार नवरात्री होती है वर्ष के प्रथम मास थाथ चैत्र में प्रथम नवरात्री होती है चौथे माँ अशाण में दूसरी नवरात्री होती है इसके बाद अश्वीन मास में प्रमुक नवरात्री होती है इसे प्रिकार वर्ष के ग प्रमुक मानी जाती है। इस तोरान गर्वों के माध्यम से माता की अराधना की जाती है। गुप्त नवरात्री कहते हैं। धन्यवाद मेरे चनल को सब्सक्राइब जरूर करें।